हेलो दोस्तों मैं विकास सुनलिक आप कैसे हूं उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हूं दोस्ता आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा जो आइफोन 13 लेने के लिए जा रहे हैं उक्रेयन में वह किस रेट का पड़ता है और इंडिया में उसका क्या रेट है भी जा रहे है आइफोन लेने के लिए तो मैं आपको दिखाता हूँ मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो अभी चलते है आइफोन लेने के लिए आइफोन 13 है वापे जाकर देखते हैं मैं 13 लेता हूं या 13 परो लोगा वो जाकर हम देखते हैं क्या रेट में पड़ेगा और कि तरना जीबी है वो सारी चीजे मैं आपको इस वीडियो में बता हूंगा तो चलो चलते हैं तो चलते हैं यहां पर आने के बाद आपको दिखाता हूं क्या रेट में मिलता और कीताना जी भी मैंने प्रचेज किया है यहां पर हम आ चुके चलो चलते हैं फोन लेने के लिए जोस्तों तो फाइनली हम पोच चुके आईफोन स्टोर में एक छोटा से स्टोर है यह अभी हमें बोला गया बेट करने के लिए आदे गंटे के बाद लगवग 20 से 30 मिनटे के बाद हमारा नमर आएगा उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं सारे चीजे कितना जीबी मैंने ल यहां रखे हुए है दिखाता हूं यह बैठा आपका भाई यहां पर यह रहा है तो यह गोल्ड कलर का मैंने लिया है आईफोन 13 प्रो 13 प्रो गोल्ड 256 जीबी तो दिखाता हूं कैसा है तो चलो उपन करते इस फोन को भाई आईफोन 13 प्रो यहां से नो नियात है नियात है कर लिए इनका एक फायदा होता भाई अपने सामने ही फोन को अन्बोक्स करा के दिखाते यह देखिए पहली लुक्त होई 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 यह सक्रीन वहीं गर पे जाके उतारेंगे इसके साथ हमें मिला भाई एक चार्जर वो चार्जर कहा गया भाई सिर्फ केबल ही है चार्जर घर जागे देखें कोई पुराने फोन का होगा हमारे पास तो यह लुक्त आपको बाद में दिखाएंगे यह आई फोन 13 प्रो कि यह मुझे पड़ा भाई 1450 डॉलर का आप कनवर्ट करके देख लेना कितने हो जाते हैं ठीक है इंडियन का रेट में आपको बताऊंगा इसमें वाईसा यह मिला मुझे 1450 इंट्यू 73 एक लाख पाच जार रुपेगा एक लाख पाच जार रुपेगा मुझे आईफोन 13 प्रोफ मिला 256 जी भी तो दोक्तों मैं उमीद करता हूँ आपको रेट का पता लग गया होगा काफी लोग यह सोचते हैं वाई विदेश में कौन हमें सस्ते मिलते हैं आप इसको कनवर्ट करके देख सकते हो इंडिया के रेट में और यूक्रेणियन के रेट में कितना फर करें थैंक्यू मिलते हैं अगली कोई अच्छी सी वीडियो में